हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। सो, आज हमारी डाइट प्लान का 14 डे एंड हम आ चुके हैं रोड पे प्रैक्टिस के लिए। अभी मॉर्निंग साढ़े चार हुए हैं एंड सारे बच्चे एक्टिव हो चुके हैं। सुबह सुबह इतने छोटे बच्चों को उठाना मुश्किल होता है, बट बच्चे डेडिकेटेड हैं अपने गेम्स को लेके क्योंकि इनके कंपटीशन आ रहे हैं। सो, ये मॉर्निंग में अपने आप उठ जाते हैं, ज़्यादा हमें फोर्स नहीं करना पड़ता है।
फ्रेंड्स, लाइफ किसी की भी इजी नहीं होती है। आपने अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है, अपना ध्यान रखना है, क्योंकि जब तक आप खुद हेल्दी नहीं हैं आप अपनी फैमिली का ध्यान नहीं रख सकते हैं। सो फ्रेंड, आप हैप्पी रहिए, अपने लिए टाइम निकालिए, अपने लिए वॉक कीजिए, अपना workout कीजिए, अपनी हेल्थ को ठीक रखिए। मैं यही कहना चाहती हूँ। सो फ्रेंड, आपने मेरी डाइट को फॉलो करना है, साथ में आपने एक्सरसाइजेज़ भी फॉलो करनी है, क्योंकि अगर आप डाइट ले रहे हो एंड साथ में एक्सरसाइज नहीं कर रहे हो तो आपको डाइट का इतना अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिलेगा। साथ में फ्रेंड, अगर हम एक्सरसाइजेज़ करते हैं तो हमारी बॉडी ज़्यादा एक्टिव हो जाती है एंड हमारी इम्यूनिटी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाती है। उससे हमारा मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाता है, हमारा डाइजेशन अच्छा हो जाता है। जाने से पहले मैंने अपने लिए कॉफ़ी ले ली थी एंड बेटी के लिए टिफ़िन रेडी कर रही हूँ। आज मैंने रागी बनाई है, सो रागी को मैंने बॉईल कर लिया था। आज मैं ब्रेकफास्ट में ले रही हूँ उबली हुई रागी है, साथ में दो एग है, साथ में स्प्राउट्स है एंड एक दूध का गिलास है। आपके पास जो भी दाल बनी है, कभी चने बने हैं या राजमा बने हैं, आप इस तरह से उनको बॉईल करके ब्रेकफास्ट में ले सकते हैं। सो फ्रेंड, आज मैं लंच में ले रही हूँ रागी दाल है जिसमें आलू भी डाले हैं, साथ में दो चपाती है एंड सैलेड है। आप इस तरह से कोई भी दाल या सब्ज़ी ले सकते हैं। सो फ्रेंड, मैं शाम को पाँच बजे जिम के लिए रेडी हो चुकी हूँ। आज बेटी को मैं स्केटिंग नहीं लेके जा रही हूँ क्योंकि सुबह उसकी प्रैक्टिस करवा दी थी एंड शाम को मैं उसको घर पे रख रही हूँ क्योंकि उसके एग्ज़ाम चले हैं तो उसकी प्रेपरेशन भी करवानी पड़ती है। सो इस तरह से जल्दी जल्दी मैं जिम के लिए निकल जाती हूँ एंड रात के लिए मैं प्रेपरेशन पहले ही करके जाती हूँ, दाल बॉईल करके जाती हूँ, कुछ छोटे मोटे काम करके जाती हूँ, किचन बिल्कुल साफ़ करके जाती हूँ कि आके मुझे इजी रहे।
सो मैं पहुंच चुकी हूँ जिम। यहाँ पे क्लाइंट के साथ इंटरेक्शन करनी होती है, साथ में एम्प्लॉयज़ को इंस्ट्रक्शन देनी होती है, एम्प्लॉयज़ का काम देखना होता है। सो फ्रेंड, मैं पहुंच चुकी हूँ घर एंड आज मैंने कुछ नहीं बनाया है। सिंपल मैंने दाल की खिचड़ी बनाई है, मुझे कोई ऑप्शन नहीं दिख रही थी। कई बार ऐसा होता है हस्बैंड घर में नहीं होते हैं तो हमें कुछ शॉर्टकट करने का मन होता है, तो मैंने शॉर्टकट किया है, ओनली खिचड़ी बनाई है। उसके बाद ये मेरी ग्रीन टी बन रही है एंड सुबह के लिए मैंने स्प्राउट्स भिगो दिए हैं। सो, सारा काम फिनिश करने के बाद मैं अपनी ग्रीन टी ले लेती हूँ। ये सुबह के लिए मैंने भिंडी काट के रख दी है। फ्रेंड्स, आप सब्जी इस तरह से कोई भी ले सकते हैं जो भी घर में आपके बनी होती है, बट आपने सिर्फ क्वांटिटी का ध्यान रखना है एंड हेल्दी खाना खाना है। सो फ्रेंड, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए एंड मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए।